Hey guys, hi, welcome back to my channel. तो गाइस, आज के दौर में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अपने आप को सैनिटाइज़ करना, Hand Sanitizer अपने पास रखना। और ये सभी की एडवाइज़री है कि आपको हर थोड़े समय में Hand Sanitizer यूज़ करना चाहिए। लेकिन मार्केट में अगर आप जाके देखो तो आज से एक डेढ़ महीना पहले ही इस तरह का पैम्पलेट आपको मॉल में, शॉप पे हर जगह लटका हुआ मिलेगा कि mask और Hand Sanitizer जो है वो सोल्ड आउट हो चुका है, उनके पास अब इसका स्टॉक नहीं है। तो इस आ, इस टाइम में Hand Sanitizer होना बहुत ज़रूरी है ताकि हम अपने आप को और अपने बच्चों को, अपने घर को जो है सैनिटाइज़ रख सकें और coronavirus तो एक महामारी फैली हुई है उससे फ्री हो सकें। तो गाइज़, घर पे ही दो तरह के बहुत ही इजी सैनिटाइज़र बता रही हूँ मैं, जो आप बहुत ही कम पैसे में बना सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गाइज़, दो से तीन इंग्रेडिएंट्स में ही आपको ये सैनिटाइज़र बना लेना है घर पे और काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में ये बनेगा। तो सबसे पहले मैं जो यूज़ कर रही हूँ वो है rubbing alcohol, या फिर इसको आप साइंटिफिक लैंग्वेज में कह सकते हैं आइसोप्रोपाइल अल्कोहल। ये 99% प्योर वाला अल्कोहल आपको लेना है और ये कई तरह के अल्कोहल मिलते हैं मार्केट में। जैसे कि आप ये देख रहे हो, ये 99% प्योर अल्कोहल है। इसमें आपको अल्कोहल की मात्रा 99% प्योर मिल जाएगी। सैनिटाइज़र बनाने के लिए बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन बगल में जो रेड सर्कल में आप देख रहे हो उसमें 70% है। तो इस तरह के 70-80% आपको नहीं लेने हैं। जिस rubbing alcohol में 90% से ऊपर आपको अल्कोहल मिल जाता है वो ले लें आप, वो ज़्यादा अच्छा है। और सैनिटाइज़र में इसी तरह के अल्कोहल यूज़ होते हैं। तो यहाँ मैं एक रेशियो बना रही हूँ। तो छोटे से ग्लास से मैंने ढाई गिलास इसमें डाला हुआ है। तो एक इस जितना आप rubbing alcohol ले रहे हैं उतना ही आपको सेकंड जो इंग्रेडिएंट्स है वो लेनी है। वो ले रही हूँ मैं एलोवेरा जेल। किसी भी ब्रांड का एलोवेरा आप ले सकते हो। बहुत से लोग के पास प्लांट होगा तो वो प्लांट का भी एलोवेरा ले सकते हैं, लेकिन मेरे पास हो, ये है रेडीमेड वाला, तो मैं यही यूज़ कर रही हूँ। जैसा कि गाइज़ आप जानते हो कि एलोवेरा जो है एक एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ है, इसमें एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होते हैं जो काफ़ी हेल्पफुल होता है सैनिटाइज़र में अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो। तो इसमें मैं सीधे डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ, जितना rubbing alcohol डाला है उसका हाफ डालना है। अब इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। इसको आप स्पून से या विस्कर की हेल्प से अच्छे से इसको मिक्स करिए। एलोवेरा जब बहुत अच्छे से हम मिक्स करते हैं, फेंटते हैं ना, तो इसकी कंसिस्टेंसी जो है थोड़ी सी थिक होने लगती है। तो उसी कंसिस्टेंसी में हमें चाहिए, तो इसको अच्छे से हम फेंट लेंगे। अगर बहुत ज़्यादा आपका जो है ये कंसिस्टेंसी जो है थिक लगती है आपको, तो आपको थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर देना है, अदरवाइज़ इसको इसी तरह से छोड़ देना है। पानी की जगह पे आप गुलाब जल का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए ये फेंटने के बाद कुछ इस तरह से होगा। आपको अगर हाथ से नहीं फेंटना है तो आप चाहो तो मिक्सर में भी एक बार इसको चला सकते हैं, जिससे ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी जो है बिल्कुल ही परफेक्ट निकली है। इसी तरह का कुछ हमें चाहिए होगा ये लिक्विड। तो ये देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी में बन के रेडी हो गया है। और इसको फेंटने के बाद अगर आपके पास एसेंशियल ऑयल है तो एक बूंद आप एसेंशियल ऑयल की डाल सकते हैं। ये भी एंटीबैक्टीरियल का काम करता है और इससे खुशबू भी बहुत अच्छी होगी। बस एक बूंद डालना है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप लेमन का यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ हमें बहुत थोड़ा सा एक्स्ट्रा मॉइस्चराइज रखने के लिए हमें इसमें थोड़ा सा ऑलिव ऑयल मैं यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो इसमें आलमंड का तेल भी यूज़ कर सकते हैं या नारियल का तेल यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास आ, ये जैतून का तेल है तो मैं उसको मिक्स कर रही हूँ। और यहाँ पे अगर आपके पास पुरानी कोई भी बॉटल है, जैसे कि ये मेरी लोशन की बॉटल है, ये शैम्पू की कुछ बॉटल्स मैंने रखी थी और इसको मैंने धुलकर अच्छे से वॉश करके सुखा लिया है, तो उसका यूज़ आप कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई नई बॉटल नहीं है तो पुरानी यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे पास ऑयल की छोटी वाली बॉटल है, इनका मैं यूज़ करूँगी। और इसमें मैं एक कीप की हेल्प से सारे बॉटल्स को मैं इस तरह से फिल कर दूँगी। और देखिए बहुत ही थोड़े पैसे में बन के हमारा Hand Sanitizer तैयार हो गया है। और जो rubbing alcohol है उसकी जो एमआरपी है वो बीस बाईस रुपए की है वो जो बॉटल है, तो बहुत ही सस्ते में आपको कहीं पे भी मेडिकल स्टोर में ये मिल जाएगा। और ये हमारा बन के जो है कंप्लीट हो गया है। और ये देखिए कि थ्री बॉटल्स मेरी रेडी हो चुकी हैं। मैं इसको यूज़ करके आपको दिखा दे रही हूँ कि किस तरह से ये वर्क करेगा। तो ये थोड़ा सा मैंने हाथ पे लिया है और इस तरह से हल्का सा अपने हाथ को सैनिटाइज़ करना है और थोड़ी देर में अल्कोहल जो है उड़ जाता है और आपका हाथ बिल्कुल सैनिटाइज़ हो जाता है। तो बहुत इजी है इसको घर पे बनाना और बहुत ही कम पैसे में आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर मार्केट में सैनिटाइज़र का स्टॉक अवेलेबल नहीं है, आपको मिल नहीं पा रहा है, तो बहुत इजी तरीके से आप घर पे बना सकते हैं और छोटी-छोटी बॉटल में आप अपने बच्चों को दे करके उनको हर वक्त सैनिटाइज़ रहने के लिए कह सकते हैं। तो चलिए गाइस सेकंड Hand Sanitizer बनाते हैं। तो इसमें अगर आपको rubbing alcohol आपको नहीं मिल पा रहा है, जैसा कि लॉकडाउन चल रहा है मार्केट में, हो सकता हो ये भी इसका स्टॉक आउट हो चुका हो, तो आप rubbing alcohol के यहाँ पे क्या यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेकंड diy. तो इसमें मैं एलोवेरा जेल का यूज़ कर रही हूँ। अगेन आप प्लांट का ले सकते हो या फिर रेडीमेड जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं। तो इसमें करीबन एक चम्मच में से कम ही मैं बना रही हूँ इसको। तो इसमें आधा चम्मच मैंने एलोवेरा डाला है।
इसके साथ साथ जो सेकंड इंग्रेडिएंट्स मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वो है ग्लिसरीन। ग्लिसरीन भी इजीली मार्केट में अवेलेबल होता है और घर में भी ये सबके पास अवेलेबल होता है। स्किन प्रोटेक्शन के लिए इसका यूज़ किया जाता है और साथ ही साथ एक्स्ट्रा मॉइस्चराइज़ करने के लिए आ, भी इसका यूज़ होता है। तो ये मैं ऐड कर रही हूँ इसमें और इसको भी मैं करीबन एक चम्मच इसको ऐड करूँगी पूरा। इन दो चीज़ों के बाद अब तीसरी जो चीज़ है वो है सेवलॉन। सेवलॉन में भी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इसमें वो सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जो हमें एक Hand Sanitizer में चाहिए। इसमें अल्कोहल भी मिक्स होता है, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप डेटॉल का यूज़ ना करें इसमें, because Dettol जो है उसमें स्मेल जो है बहुत तीखी वाली होती है, बहुत तेज़ होती है। तो मैं भी बच्चे जब यूज़ करेंगे तो वो खाने को भी टच करेंगे तो वो स्मेल ट्रांसफ़र होकर के उनके खाने में आ सकती है। सेवलॉन को की जो स्मेल होती है वो डेटॉल से थोड़ी सी कम होती है, तो मैं इसीलिए सेवलॉन का यूज़ कर रही हूँ इसमें। और सेवलॉन की कुछ ही ड्रॉप्स हमें इसमें यूज़ करनी है, तो तीन से चार ड्रॉप्स आप इसकी यूज़ करें सिर्फ इसमें। और एलोवेरा को इसमें अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे एसेंशियल ऑयल डाल सकते हैं या या फिर आप गुलाब जल का यूज़ कर सकते हैं ताकि सेवलॉन की स्मेल कम हो जाए और एक अच्छी सी खुशबू भी इसमें ऐड हो जाए। तो इसीलिए मैं इसमें गुलाब जल का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो दो तीन ड्रॉप्स नींबू की आप डाल सकते हैं इसमें। तो इसमें मैंने गुलाब जल ऐड किया है, इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और ये हमारा Hand Sanitizer बन के रेडी हो गया है। गुलाब जल डालने से इसमें सेवलॉन की स्मेल बिल्कुल भी नहीं आएगी और आपका हैंड भी पूरी तरह से सैनिटाइज़ हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको भी हम फिल कर लेंगे एक खाली बॉटल में। और बहुत ही अच्छे तरीके से गाइज़ यहाँ पे दो बहुत ही इजी तरीके से कम पैसे में मैंने Hand Sanitizer बनाया, बना के दिखाया। अगर आपके अगल बगल सैनिटाइज़र नहीं अवेलेबल हो पा रहा है तो आप इस तरह से rubbing alcohol के साथ आप सैनिटाइज़र बना सकते हैं, या फिर अगर आप rubbing alcohol भी आपके पास नहीं है तो आप सेवलॉन का यूज़ करके भी सैनिटाइज़र बना सकते हैं। वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है तो please like, subscribe, share and comment ज़रूर करिएगा। और इसके पहले की वीडियो भी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि कोरोना वायरस के लिए मैंने वहाँ पे दो तरीके के फेस mask बनाए हैं जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, बिना सिलाई मशीन के भी बनाया है, तो बहुत ही ज़रूरी वो चीज़ है, वो भी ज़रूर देखिएगा। Thank you, bye.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on.